नमस्कार दोस्तों, India ab bolega में आपका स्वागत है। जनपद Jaunpur से बुरी खबर सामने आ रही है कि Jaunpur से प्रयागराज जा रही बस पलट गई, इसमें दो छात्रों की मौत हो गई। यह वाकया Jaunpur के रामपुर थाना क्षेत्र के कांति देवी इंटर कॉलेज के छात्र छात्राओं को सुबह लेकर जाते समय करीब सात बजे हुआ है और बस जब प्रयागराज जिले में पहुँची, सैदाबाद के समीप बस पलट गई। इस हादसे में दो छात्रों की मौत हो गई और छह घायल हो गए। सभी घायलों को पास के अस्पताल में भर्ती कराया गया। इधर घटना की जानकारी मिलते ही स्कूल प्रशासन व परिजनों में कोहराम मच गया। जिनके जिनके बच्चे बस में सवार थे वे सारा काम धंधा छोड़कर प्रयागराज के लिए रवाना हो गए। आपको बताते चले कि रामपुर क्षेत्र के श्रीमती कांति देवी इंटर कॉलेज के छात्र छात्राओं को टूर कराने के लिए करीब एक सप्ताह से तैयारी चल रही थी। तैयारी पूरी होने के बाद बस में 50 छात्र छात्राओं को लेकर स्कूल के शिक्षक शनिवार की सुबह सात बजे रामपुर से निकले। बताया जाता है कि बस सैदाबाद के पास पहुँची थी, तभी एक बाइक सवार को बचाने के चक्कर में बस पलट गई। इस हादसे में चीख पुकार मच गई। आसपास के लोगों की मदद से police ने सभी को निकालकर अस्पताल भिजवाया, जहाँ चिकित्सकों ने दो को मृत घोषित कर दिया। हादसे में प्रधानाचार्य अनिल सिंह भी घायल हैं। इनका इलाज स्वरूप रानी अस्पताल में चल रहा है। स्कूल से मिली जानकारी के अनुसार कक्षा छः से दस तक के छात्रों को इस टूर में शामिल किया गया था। सभी बच्चों को बस से मन मनगढ़ स्थित श्री कृपालु जी महाराज का आश्रम दिखाने ले जाया जा रहा था। इसी दौरान यह घटना घटित हुई।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन की घंटी ज़रूर दबाइए।